मीडिया बंदुओं इसमें कोई संदे नहीं है कि जब से बीएसपी वे सप्पा का गड़बंदन हुआ है तो तब से खास कर सप्पा परमुख स्री अखलेस यादव वे उनकी पत्री स्रीमति डिंपल यादव बे मुझे पूरे दिल से मैं पूरे आदर समान से अपना बड़ा वे आदर समान कर मेरी बहुत इज़त करते हैं और मैंने भी उनको अपने सभी पुराने गिल्ले सिक्वों को भुलाकर व्यापक देश वे जनहित में तथा अपने बड़े होने के नाते भी उसी हिसाब से उनको अपने खुद के परिवार की तरह ही पूरा-प और हमारे ये रिष्टे केवल अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ही नहीं बने हैं बलकि ये रिष्टे आगे भी हर सुद्दुख की घड़ी में हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे अर्थात हमारे ये रिष्टे अब कभी भी खतम होने वाले नहीं हैं ऐसी मेरी तरफ से ये हमेशा पूरी-पूरी कोशिस बनी रहेगी लेकिन वहीं दूसरी तरफ राजनितिक विवस्ताओं को भी पूरी तरह से नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है ये भी सबी जानते ह और इसलिए अभी-अभी संपन हुए लोग सबाम चुनाप के संबंद में जो परिनाम खासकर उतर प्रदेश में उभर कर सामने आए हैं तो उस पर बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि इस चुनाओं में सपा का बेस बोट अर्थात यादव समाज अपने बहले सीटों पर भी शपा के साथ पूरी मजभूति के साथ टिका हुआ हुआ नहीं रह सका है अर्थात अंदर अंदर ना जाने किस बात की नराजगी के तहक भीतर घात किया है और संतर का कर वयादव बहले सीटों पर सप्पा के मजबूत उमीदवारों को भी हरा दिया है तो ऐसे में अन्य सीटों के साथ साथ खास कर कन्नोज में सिरी मती डिंपल यादव बदाईयों में सिरी धर्मेंदर यादव वे फिरोजाबाद में सिरी राम गोपाल यादव के बेटे का भी हर जाना तो ऐसा है जो अब हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करता है हलाके उत्तर प्रदेश में जन अपेक्षा के विप्रित आये चुनाप परिणाम में इबीम की भी भूमी का काफी कुछ खराब रही है ये भी किसी से छिपा नहीं है किन्तो इसके बावजूद भी बीएसपी का बेसबोट वे सप्पा का अपना बेसबोट जुड़ने के बाद फिर इन सब को कतई भी हरना नहीं चाहिए था इनकी हार का हमारी पार्टी को भी बहुत जादा दुख है और हमें ये आगे के लिए भी सोचने पर काफी कुछ मजबूर करता है ऐसी स्तिती में ये आंकलन किया जा सकता है कि जब सप्पा का बेसबोट खुद सप्पा के खास सीटों पर ही छिटक गया है तो फिर उन्होंने बेसपी को अपना बोट कैसे दिया होगा यहां ये भी सोचने की बात है और इसी खास संदर्म में और इसी खास संदर्म में ही कल दिनाग 3 जून को दिल्ली बेसपी केंदरी कार्याले में उत्तर पर्देश के पार्टी संक्ठन के सभी वरिष्ट पदादिकारियों एवंजन प्रतिनिद्यों की एहम बैठक में इन चुनाप परिनामों की काफी गहन समिक्षा की गई और समिक्षा में ये पाया गया कि बीएसपी जिस प्रकार से परंपूजे बावसाब डॉक्टर भीमरा बंबेडगर के मिशन पर चलने वाली एक करमठ अनुसासित व्यकैडर अधारित पार्टी है और उसी के तहर सप्पा से गडबंदन करके उसी मानसिक्ता के तहर चलकर सप्पा से गडबंदन करके बड़े मानपता बादी लक्ष की प्राप्ती को लेकर ये चुनाप लड़ा गया था लेकिन दुख के बात ये हैं कि इस मकसद में भी हमें कोई खास सफलता नहीं मिल पाई है जिसके समन्द में सप्पा के काफी कुछ लोगों में भी काफी जादा सुधार लाने की जरूरत है तथा उन्हें अपने आप में बीएसपी के कैडर की तरह ही किसी भी हाल में त्यार होने के साथ साथ बीजेपी की घोर जातिवादी संप्रदायक वे जन्वरोधी नितियों से परदेश देश यानि कि उत्तर परदेश देश वे समाज को मुक्ति दिलाने के लिए काफी कठ और संकर्स करते रहने की सर्थ जरूरत है जिसका एक अच्छा मौका सप्पा के लोगों ने इस बार चुनाओं में गवा दिया हैं लेकिन अब आगे इन्हें इसी इसाब से काफी तियारी करने की जरूरत भी है और जदी मुझे लगेगा कि सप्पा पर्मुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ अपने लोगों को मिश्णरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो फिर हम लोग जरूर आगे भी मिलकर साथ में चल सकते हैं अब ही कोई ब्रेक पर्मानन कोई ब्रेक नहीं लगा है यदि हमें लगेगा इस बात को मैं फिर दोराती हूँ और यदि हमें लगेगा कि सप्पा पर्मुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ अपने लोगों को मिश्णरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो तो फिर हम लोग ज़ूर आगे भी मिलकर साथ में चलेंगे और अगर वे किसी कारणवस इस काम में सफल नहीं हो पाते हैं तो फिर हम लोगों का अकेले ही चलना जादा बहतर होगा इसलिए वर्तमान इस्तिती में अब हमने को कि अभी उनको लोगों को परिवर्तित करने में टाइम लगेगा और जो कुछ सीटो पर बाई अलक्षन यूपी में होने वाले वो तो कभी भी अनुस हो सकते हैं इसलिए वर्तमा निस्तिती में अब हमने उत्तर प्रदेश में यहां कुछ सीटो पर होने वाले उप चुनाबों में फिलाल अकेले ही ये चुनाब लड़ने क का फैसला लिया है तो यह मुझे अपने बात क्यूं आपके सामने रठने पड़ी है कल जो मैंने यूपी की जो रिव्यू बैठक बुलाईती अलक्षन का नतीजा आने के बाद तो मैंने कोई मीडिया को कल कोई बाइट नहीं दिया था ना कोई प्रेस जारी किया था और हम जागना था कि जैसे वो दूसरी पार्टियों के हातों में खेल रही हों तो गलत तरीके से उसको हाइलाइट किया गया तो मुझे जब मैंने खुद आज सुबह देखा को कि कल मैं बहुत बीजी रही तो मैं देखनी सकी टीवी जो है तो लेकिन आज सुबह जब मैंने पोड़ दी गई है तो मुझे कुछ ऐसा लगा कि मुझे अब खुदी मीडिया में आकर इस्तिती को स्पष्ट कर देना चाहिए इसलिए मैंने आज अपने जो कल जो भी कुछ डिसाइड हुआ है वो मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है धन्यवाद